आप सभी को मैं स्वाप्रेम नमस्कार करते हुए सुब्टिथी चैनल पे आपका हार्दिक स्वाकत करता हूँ आज में इस वीडियो के मातें से वाहन मुहर्त बताने जा रहा हूँ वाहन आपके लिए सुभ कैसे हो सकता है ये भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है सुभ मुहर्त में किया गया कार्य हमेशा फलदाई होता है इसलिए वाहन चाहे छोटा हो या बड़ा हो चाहे अपने पर्सनल यूज के लिए ले रहे हो या कमर्सियल यूज के लिए आपको मुहर्त देखकर ही वाहन घर लाने चाहिए आपको टितियों का, दिन का, नक्षत्र का, लगन का और ग्रहों के स्थिती का ध्यान जरूर रखने चाहिए एक सुब मोहर्त चुन्ने का उदेश्य यह होता है कि आपका नया वाहन आपके घर खुशाली लेकर आए आपके लिए सुब फलदाई हो आपके घर में बहार आजाए, खुशियां आजाए एक से दो हो, दो से चार हो आप छोटा ले, फिर बढ़ा ले, यह सब कैसे होगा जब आपका नया वाहन फलेगा आपके लिए, तब होगा सुब मोहर्त हमें इसलिए देखना जरूरी होता है ताकि हम कोई भी वस्तू अपने घर असुब दिन में ना ले आए इसलिए हमें सुब मोहर्त देखना जरूरी होता है असुब मोहर्त में अगर कोई भी कारिये करते हैं या कोई चीज खरीद कर लाते हैं तो उससे हमें भारे नुक्सान होता है चाहें पैसे की हो या सरिर की हो इसलिए हमें मोहर्त निकाल कर ही कोई भी सुब कारिये करना चाहेंगे कई बार ऐसा होता है आपने भी देखा होगा वाहन जब बरकत देने लगे तो छोटी गारी से बड़ी गारी घर जल्दी आ जाती है एक ट्रक से दस ट्रक बहु जल्दी हो जाता है और आपने ये भी देखा होगा कि कोई एक वाहन खरिता है उसका लोन भी नहीं चुका पाता है दिक्कत आ जाती है ये सब क्यों होता है सुब और असुब मोहर्त के चल्दे इसलिए आप कोई भी गल्दियां नहीं करें सुब मोहर्त, सुब्तिथी, सुब्नक्षत्र में ही आपको वाहन खरितने है ताकि आपके घर वो नया वाहन खुसाले लेकर आए आगे जानते हैं वाहन खरितने का सुब मोहर्त कौन-कौन से है और किस दिन खरितने चाहिए, आपके लिए कौन से मोहर्त सुब होगे पर इस बात का आपको ध्यान रखना है मोहर्त हमेशा अपने नाम रासी, लगन, चंद्रवल, तारावल के अनुसार होने चाहिए हर एक इनसान का मोहर्त अलग होता है जैसे आपकी रासी अलग है वैसे मोहर्ट भी अलग होता है अगर आप मोहर्ट निकालना चाहते हैं अति सुब मोहर्ट तो 251 का डोनेशन दे कर आप अपने नाम, रासी के अनुसार गारी खरिद सकते हैं भाहन खरिद सकते हैं इसके लिए आपको WhatsApp पे संपर करना होगा, कुछ जानकारी भेजने होगी, इंतजार करना होगा कुछ घंटों का, आपके लिए सुब मोहर्ट निकाल कर देंगे आए जानते हैं कब खरिदने चाहिए, नया वाहन और सुब मोहर्ट इसका कब होता है कोई शी वाहन हो, चाहे अपने लिए या कमर्सियल यूज के लिए, जो इसका सुब दिन होता है, सोमबार, बुधवार, गुरुवार, सुक्रवार, इन चार दिनों में ही वाहन हमेशा अपने घर लाने चाहिए सुब नक्षत्र जो सुब होते हैं, अस्वेनी, मिर्गसरा, पुनर्वसू, पुष्य, हस्त, चित्रा, स्वाती, स्रवन, घनिष्ठा, सत्भिषा और रेविती लगन जो सुध होता है, ब्रिश, मिथोन, करक, तुला, धनू, एबं मेंरासी का लगन प्रसस्त है अब बात कर लेते हैं, सुर्य नक्षत्र कौन से होने चाहिए, सुर्य नक्षत्र से, चंदर नक्षत्र तक गनना करके देख लेना चाहिए सुब लगन में सुब हो रहो, तो सर्वसेस्ट होता है जनबरी माह में मुहर्ट की तीथियां कौन-कौन से हैं, आप कब नया वाहन घर ला सकते हैं, जो आपके परिवार के लिए फलदाई होगा वाहन खरिदने का सुब मुहर्ट जनबरी माह में गुरूवार का दिन है अस्वनी नक्षत्र मानस योग में आप वाहन ला सकते हैं रविवार का दिन है पर आप इस दिन वाहन ला सकते हैं, मुहर्ट तति सुबह रोहनी नक्षत्र में पढ़ेगा 22 जनवरी 2024 सुमबार का दिन है मिर्ग सिरा नक्षत्र आनंदयोग में आप वाहन ला सकते हैं 25 जनवरी 2024 गुरुवार का दिन है पुष्य नक्षत्र है आप नया वाहन घर ला सकते हैं 26 जन्वरी का भी सुब दिन है पुष्य नक्षत्र है वाहन लाना आपके लिए सुब रहेगा 31 जन्वरी 2024 बुधवार का दिन है हस्त नक्षत्र में वाहन लाना सुब होगा मैं तो यही कहूंगा और सुब कामनाई भी दे रहा हूँ आपको कि आपका नया वाहन आपके लिए फलदाई हो पर मोहरत नाम राशी के अनुसार होने चाहिए 2501 का डोनेशन करें और अपना डिटेल समय वाट्सअप के माधिम से भेजें हम आपके लगन राशी के अनुसार जो उचित मोहरत होगा समय के साथ भेजेंगे ताकि उसी समय में आप लेकर आएं ताकि असुब समय से बच सके मैं अपने वानी पे अब यहीं विराम देता हूं और आपको स्वाप्रेम नमस्कार करते हुए मैं विदा लेता हूं जय स्रक्रिष्णा राधे राधे जय माता दे